नमस्कार, आप देख रहे हैं news4Nation और मैं हूं शुभे आपके साथ। bihar में इस वक्त चुनाव खत्म हो चुके हैं, लेकिन एग्जिट पोल के नतीजों को देखते हुए पार्टियों में खास तरीके का उत्साह दिख रहा है। उत्साह अलग-अलग तरीकों से जाहिर किया जा रहा है, लेकिन इन सब के बीच राजद की ओर से अपने कार्यकर्ताओं को कुछ बातें स्मरण कराने की कोशिश की गई है। दरअसल राजद ने ट्वीट करके लिखा है कि आप संयम बरतें, शिष्टाचार के साथ ही 10 नवंबर को जो कुछ भी चुनाव के रिजल्ट आएंगे उसको बड़े ही संयम के साथ आपको एक्सेप्ट करना है। इसके साथ साथ राजद ने और भी क्या कुछ ट्वीट किया है, सबसे पहले वो देखिए। राजद की ओर से किए गए ट्वीट में लिखा हुआ है कि राजद के सभी कार्यकर्ता स्मरण रखें, 10 नवंबर को चुनाव परिणाम जो कुछ भी हो उसे पूरे संयम, सादगी और शिष्टाचार से स्वीकारना है। अनुचित आतिशबाजी, हर्ष फायरिंग, प्रतिद्वंदियों अथवा उनके समर्थकों के साथ अशिष्ट व्यवहार इत्यादि किसी कीमत पर भी स्वीकार नहीं होगा। इसके अलावा एक और ट्वीट करते हुए ये लिखा गया है कि राजद के सभी कार्यकर्ता स्मरण रखें कि 10 नवंबर को चुनाव परिणाम कुछ भी आए, आपकी राजनीति की परिधि अथवा केंद्र में लक्ष्य अथवा मार्ग में केवल जन जन सुविधा और जन उत्थान ही है और हमेशा रहेंगे। तो आपको बता दें कि जिस तरीके से एग्जिट पोल के नतीजे आ रहे हैं उसमें साफ तौर पर महागठबंधन को बढ़त मिलती दिखाई दे रही है, उनकी सरकार बनती हुई दिखाई दे रही है। इन सब के बीच राजद की ओर से अपनी कार्यकर्ताओं को ये बात स्मरण कराने की कोशिश की गई है कि अनावश्यक आतिशबाजी, हर्ष फायरिंग या प्रतिद्वंदियों के साथ किसी भी तरह का अशिष्ट व्यवहार आपको नहीं करना है। और साथ ही साथ ये भी लिखा गया है कि 10 नवंबर को जो कुछ भी नतीजे आएंगे हमें उसे भली-भांति एक्सेप्ट करना है और हमारा जो केंद्र होगा राजनीति का वो सिर्फ और सिर्फ लोगों का विकास होगा, जन जन का विकास होगा। इस तमाम तरह की बातें राजद की ओर से बताई गई हैं। आपको बता दें कि एग्जिट पोल के नतीजे में किसी भी एग्जिट पोल के नतीजे की बात करें तो तमाम टीवी चैनल्स के द्वारा की गई एग्जिट पोल में ये साफ तौर पर नजर आ रहा है कि इस बार महागठबंधन की ही सरकार bihar में बनेगी। फिलहाल के लिए इतना ही। ऐसे ही अपडेट्स के लिए आप हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए news4Nation. नमस्कार।